नमस्कार, मैं हूँ अनुराग, आप देख रहे हैं bebaak baat। आज भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता, मध्य प्रदेश भाजपा के उपाध्यक्ष और हुजूर से विधायक rameshwar sharma हमारे साथ हैं। रामेश्वर जी, आपका बहुत बहुत अभिनंदन है। आप अपनी बेबाकी के लिए जाने जाते हैं, क्योंकि, अ, मुझे लगता है कि, अ, उन्नीस सौ बानवे के बाद जो नए नेता, अ, भाजपा में आए उनमें सर्वाधिक चर्चा आपकी होती है। बड़ी बेबाकी से और खड़े दम आप अपनी बात कहते हैं। कई बार इस कारण पार्टी भी आपकी आलोचना करती है।
नहीं, ऐसा नहीं है। और हो सकता है कि पार्टी चूँकि बड़ी होती है और बड़ों को अधिकार है डांटने का, समझाइश देने का और सही राय बताने का, और हमारा दायित्व है कि उनकी सलाह, मार्गदर्शन लेकर आगे बढ़ने का।
जब भोपाल आए थे कभी लगा था कि विधायक बनूँगा, लोगों के बीच में जाऊँगा, इतना काम करूँगा?
तब ये, अ, सब शायद दिमाग में नहीं था। समय परिस्थितियाँ बदलती गईं, प्रभु अपनी रचना करता गया, हम अपना दायित्व को निभाते रहे, पार्टी और संघ अपना आशीर्वाद बनाए रखा, आगे बढ़ते गए।
अब बात करते हैं मध्य प्रदेश में इसमें बिजली को लेकर बड़ा हाहाकार मचा हुआ है।
बिजली को लेकर ही नहीं है, kamalnath की सरकार को लेकर भी हाहाकार है। केवल बिजली के कारण लोगों को करंट नहीं लग रहा है, बिजली के बिल के कारण भी करंट लग रहे हैं, बिजली नहीं आने के कारण भी करंट लग रहे हैं, और किसानों को kamalnath सरकार की घोषणा के करंट लग रहे हैं, शिक्षित बेरोजगार को बेरोजगारी भत्ते नहीं मिलने के करंट लग रहे हैं, बुजुर्ग माँ बाप पेंशन के इंतजार के करंट झेल रही हैं, बुजुर्ग तीर्थ दर्शन नहीं मिलने के कारण करंट लग रहा है। तो kamalnath की सरकार चौतरफा हाहाकार के लिए जाने वाली सरकार है। इस सरकार की पहचान अगर देखा जाए, गांव, गरीब, किसान, मजदूर, व्यापारी, शहर, सब पीड़ित अगर किसी सरकार से हैं तो वो kamalnath की सरकार। सबसे कम समय में किसी सरकार ने अपनी लोकप्रियता खोई है तो सरकार का नाम kamalnath सरकार या कांग्रेस मध्य प्रदेश सरकार कह सकते हैं।
बहुत लंबी फेहरिस्त रामेश्वर जी ने गिनाई है, हम एक एक कर बात करेंगे। बिजली का मसला सबसे ज़्यादा है। एक तो भीषण गर्मी है और ऐसे में बिजली का ना होना, सरकार कहती है कि बिजली पर्याप्त है हमारे पास, और जो गड़बड़ी हो रही है वो बीजेपी के लोग कर रहे हैं।
हम्म। तो फिर हट जाओ। जब आपसे सरकार नहीं चल रही, सीधी बात करते क्यों नहीं? आपको पाँच महीने छह महीने का समय बीत गया है, इसके बाद भी आपको समझ में नहीं आ रही। भ्रष्टाचार करने में जब आपकी चल रही है, कलेक्टर को चौबीस घंटे में हटाने में आपकी चल रही है, टीआई रोजनामचे में रिपोर्ट पूरी नहीं लिख पाता, इसके पहले ट्रांसफर आदेश पहुँच जाता है, वहाँ आपकी चल रही है, मन मर्जी से जो अधिकारी आपका कहना नहीं मान रहा है उसको इधर से उधर उठाने पटकने में आपकी चल रही है, तो बिजली के तारों में करंट में आपकी क्यों नहीं चल रही?
शिवराज जी ने भी तो 24 घंटे बिजली उपलब्ध कराई ना।
मंत्री हैं प्रियव्रत सिंह आपके साथी हैं, वो कह रहे हैं कि ये जो है ये फॉल्ट हो रहे हैं, लाइट पर्याप्त है, लाइट भी तारों में जा रही है, कहीं कबूतर बैठ जाते हैं।
हम्म।
बड़े रोचक बातें उन्होंने कही कि पुराने भोपाल में जैसे बात करें तो कबूतर तारों में उलझ जाते हैं, इसलिए लाइट चली जाती है।
हाँ तो पूरा
इंदौर में ट्रांसफार्मर जल जाते हैं, इसलिए लाइट चली जाती है। उनके तर्क बड़े शानदार हैं। वो कह रहे हैं फॉल्ट है, लाइट की कोई कमी नहीं है, लोग परेशान ना हो।
हाँ तो लाइट जा रही है ना दो दो तीन तीन घंटे, लाइट की कमी नहीं है, पर कट कट लगाया जा रहा है, कटौती की जा रही है। कबूतर लाइट को जो है डैमेज कर रहे हैं, कबूतरों के कारण लाइट जा रही है, तो ये भी अच्छी बात है। अब सरकार और कबूतरों की रक्षा करे, वैसे तो ऐसा नहीं कि एक आध दिन सरकार ही ले जाओ ले भगे कबूतर लोग, क्योंकि
<laughs> कबूतर सरकार ले नए नए जुमले गढ़े जाते हैं। अगर मंत्री ये कहते हैं कि कबूतरों के बैठने से लाइट चली जाती है, फॉल्ट रह जाता है।
हाँ, सरकार हाँ, मतलब समझ में नहीं आता कि सरकार सरकार चलाने वालों को अनुभव नहीं है, या अनुभव दूसरे काम का ज़्यादा ले लिया उनने, उसमें व्यस्त हैं, तो उनने कभी देखा ही नहीं है, कभी उनने ये देखा ही नहीं कि कितने ट्रांसफार्मरों से कहाँ कहाँ लाइट जा रही है, कौन से ट्रांसफार्मरों की रिपेयरिंग मरम्मत कब से नहीं हुई, कौन अधिकारी कहाँ साइड पे कहाँ देखे।
अच्छा, एक एक बड़ी बात है कि कुछ भी हुआ, अगर लाइट का मसला आया तो उन्होंने बड़ा सीधा मंचों से बोलना शुरू कर दिया कि बीजेपी के पंद्रह साल के लोग हैं और वो लाइट कट कर देते हैं। दिग्विजय सिंह साहब के भाषण सुन रहा था, वो कहते हैं कि लाइट की कोई समस्या नहीं है, ये तो बीजेपी वाले फैलाते हैं कि कांग्रेस आई और बिजली गई।
नहीं, वो क्या है कि एक जमाने में चलता था हर चीज में नहीं भाजपा का हाथ है, कांग्रेस को भाजपा से मुक्ति मिली नहीं रही ना, इसलिए वो हर समस्या का समाधान भाजपा को कोसने में ढूंढ लेती है, और जब भाजपा को कोसने में ही समस्या का समाधान है तो लोग भाजपा से ही समाधान मांगेंगे ना, तो हटो कुर्सी से जब तुमसे लाइट चलती नहीं है। आप तो ये बताइए कि इन कितना एक सौ चौसठ पैंसठ दिन हो गया, कितना हो गया, एक सौ चौसठ पैंसठ दिन में आपने क्या किया, कितने विधायकों से मुख्यमंत्री जी ने संवाद किया?
हाँ।
उनके विधायक भी गिने चुने हैं, उनमें भी कई विधायक जिनसे उनकी नहीं बनती उनसे वो बात नहीं करते। तो संवाद है कहाँ, किस लेवल पर है? आखिर लोकतंत्र के प्रहरी के रूप में विधायक है, विधायक की समस्या विधायक के पास आती है, वो ऊपर बताता है, अधिकारियों को बताता है, मंत्री को बताता है। किसी से
अच्छा, आप आपके मुख्यमंत्री जी से आप आसानी से मिल लेते थे अपने मुख्यमंत्री जी से?
हम तो मुख्यमंत्री जी से मिल लेते थे, बल्कि हम तो मुख्यमंत्री को फोन करते थे तो पाँच सात दस मिनट में कहीं ना कहीं से अधिकतम आधे घंटे रिटर्न कॉल आ जाता था कि हाँ बताओ क्या प्रॉब्लम, क्या बात है।
रिटर्न कॉल आ जाती थी।
तो हम उनको अपनी बात ये है, अच्छा वो बोलते थे ठीक है मैं अभी संबंधित व्यक्ति आपसे बात करेगा, तो बात करते थे।
तो आप कांग्रेस के जो आपके साथी विधायक हैं उनको बताते हैं कि हम लोगों के समय ऐसा होता था?
नहीं पूछे तो बताएँ ना, हम तो उनको सब कुछ बताने के लिए तैयार है, क्योंकि कहते हमारा हेतु ये है कि मध्य प्रदेश ठीक चले, हमारा हेतु कांग्रेस सरकार ठीक चले नहीं, हमारा हेतु है मध्य प्रदेश ठीक चले। जो बिजली हमने 2003 के अंधेरे से मुक्ति करके हमने रोशन मध्य प्रदेश किया है, हम सरकार को बददुआएँ दे सकते हैं, पर मध्य प्रदेश के नागरिक को अंधेरे में नहीं रख सकते। इसलिए तुम प्रेम से सरकार चलाओ, पर दादा हमको रोशनी दो ना, नागरिकों को रोशनी दो, सिंचाई को बिजली दो, खेत को बिजली की आवश्यकता है, पढ़ने वाले विद्यार्थी को बिजली का ऑपरेशन है, ऑपरेशन थिएटर में पड़ा हुआ आदमी को बिजली की आवश्यकता, तो वहाँ बिजली दो ना। आप हमसे पूछ लो, हम बता देंगे कैसे बिजली चाहती है। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो आप ये ये स्वीकार तो करो कि हाँ हम में फॉल्ट है।
नहीं, वो तो सर्वज्ञ हैं इस मामले में। तो वो वो ये कहते हैं, वो कहते हैं कि kamalnath जी सबसे बेस्ट हैं, हमारे पास जितने नेता थे उनमें से।
हाँ, तो वो एक एक ही मामले में सर्वज्ञ हैं। देख तो परिणाम बेस्ट का दिख तो गया, एक बची उनतीस में से, इससे अच्छा बेस्ट क्या हो सकता। हम तो kamalnath जी को बोलते ही हैं कि आप सही आदमी हो, आधे कमल हो आधे नाथ हो।
तो नाथ ठीक से हैं कि नहीं ये बताइए अभी तक।
अब ये तो वक्त बताएगा कि वो नाथ रह पाएँगे कि नहीं रह पाएँगे। अभी तो उनके ही लोग गैती फावड़ा लेके खोदने शुरू कर दिए।
अच्छा, एक आरोप बड़ा बीजेपी पे लगाते हैं कि बीजेपी जो है वो सरकार गिराने की कोशिश कर रही है, बीजेपी तोड़फोड़ की कोशिश कर रही है।
नहीं, हम क्यों
कहीं बीजेपी के प्लान में ऐसा है क्या कि साहब इनकी सरकार गिर जाए या इनके कुछ विधायक आपके पाले में आ जाएँ?
हम क्यों नहीं, हम नहीं गिराएँगे, लेकिन लोग कब तक अपमान बर्दाश्त करेंगे? हम क्यों गिराएँ? लोगों के भी आत्मा है, उनके भी दिल दिमाग है, कब तक वो बदतमीजियों की जूतियाँ उठाते रहेंगे? एक दिन उनका भी तो स्वाभिमान जगेगा ना, वो कहेंगे कि चुने तो जनता ने है, पर चपरासीगिरी इनकी कर रहे हैं, बदतमीजी इनकी झेल रहे हैं। तो कांग्रेस में जो योग्य और मिनिस्टर योग्य थे वो तो बेचारे थर्ड, फोर्थ और सेवेंथ लाइन में पड़े और नए नवेले आकर बैठ गए।
नहीं, वैसे कांग्रेस में भी आप देखिए तजुर्बेकार नेताओं की कमी नहीं है। ज्योतिरादित्य सिंधिया हैं, दिग्विजय सिंह हैं, बड़े बड़े नेता हैं।
हाँ तो है ना, तो इनको तजुर्बे का परिणाम मिला ना 2019 में, तजुर्बे का ही तो परिणाम मिला दिग्विजय सिंह जी को भोपाल से। इससे अच्छा तजुर्बा क्या था? अभी दुनिया को फंसाते फंसाते एक दिन भोपाल में फंस गए, पूरा तजुर्बा मिल गया जिंदगी का। अंत भला तो सब भला, यहाँ तो अंत ही बिगड़ गया।
ये कहा जा रहा था कि दिग्विजय सिंह मंदिर मंदिर जा रहे थे कि एक महीने पहले से तैयारी कर रहे हैं, तो जीतेंगे।
हाँ हाँ तो भगवान भी तैयार, भगवान भी तैयार था, भगवान भी तैयार था, भगवान भी तैयार था कि इस बार मैं भस्मासुर के चक्कर में नहीं फंसूँगा, जो मुझसे ही वरदान लेके मुझे ही निपटाए। तो भगवान भी तैयार था कि मैं उसके चक्कर में नहीं फंसूँगा जिसकी सरकार बने और वो मेरे पे ही एफिडेविट दे दे कि राम तो काल्पनिक है। इसलिए राम भी सावधान था, कृष्ण भी सावधान था, महावीर भी सावधान था, गौतम बुद्ध भी सावधान था, गुरु नानक भी सावधान थे, सब सावधान थे, भगवान सब सावधान थे कि भैया ये जो आ रहा है ना मृगछाला पहन का जो मारीच आ रहा है, ये मारीच केवल सीता का अपहरण करना जानता है, और सीता ये समाज की सनातन सत्य है, इसकी रक्षा करना पूरे समाज का कर्तव्य है। इसलिए मंदिर मंदिर में
आप लोगों को लग रहा था कि हरा लेंगे दिग्विजय सिंह को आसानी से?
हम तो जिस दिन घोषित हुए तो उसी दिन उनके पाँच सात लोग मिले थे, उनके खास लोगों को हमने कहा कि राजा फंस गया और राजा तो गया।
तो ये राजा गए ये कमलनाथ की कोई चाल तो नहीं थी?
अभी ये तो कमलनाथ जी बताएँ कि बिफोर टाइम अनाउंस कमलनाथ जी ने किया है ना, उनकी वो क्या ए आई सी होती है, कौन सी होती है, दिल्ली में बैठती है, क्या बोलते हैं हमें तो, तो है?
हाँ हाँ। एआईसीसी की एआईसीसी की मीटिंग होती है फिर
मीटिंग, वो मीटिंग के पहले बता दिया उन्होंने कहा मीटिंग में मुझे एक आदमी ने बताया था कि दिग्विजय सिंह को भोपाल से कर दिया और बड़े ठाका लगा के उनने हंसा था। उन्होंने कहा हाँ तो हाँ तो उन्होंने कहा कि आ, आया ऊँट पहाड़ के नीचे।
मैंने उनसे सवाल पूछा था मेट्रो हॉल में।
अभी तक जो सबकी गिनती गिनता था अब इसकी गिनती गिनो।
एक और आपने पिछले चुनाव में खूब ग्वालियर चंबल इलाके में डेरा डाला था, शिवपुरी में भी आपने खूब सभाएँ की थी।
हम्म हम्म।
ज्योतिरादित्य सिंधिया का हारना, क्योंकि सिंधिया खानदान में कोई भी हो, चाहे वो बीजेपी से हो कांग्रेस से हो, उनका बड़ा सम्मान है और हारते नहीं थे।
क्या था कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के हमारे यहाँ वहाँ परंपरा बन गई थी कि सिंधिया परिवार का सम्मान करो। राजमाता सिंधिया जी का सम्मान करना हमारी नैतिक ड्यूटी और कर्तव्य है, क्योंकि उनसे हमने सीखा है, समझा है और उनने पार्टी को सब कुछ दिया है। लेकिन कांग्रेस के में अगर कोई सिंधिया है, हम उसके भी पीछे उतना ही सम्मान आदर रखें। हाँ, व्यक्तिगत तौर पर सम्मान आदर किया जा सकता है, उम्र में बड़े तो सम्मान करो, महाराजा भी हैं तो भी चलो सम्मान कर लो, ठीक है कि नहीं, क्योंकि राजा महाराजाओं से गरीबों की उम्मीद तो की नहीं जा सकती, पर अपन ही ड्यूटी बन गई, अपन गरीब है तो सम्मान कर लो, महाराजा जी जय हुजूर कर लो, कोई परेशानी। तो हमने कोलारस में एक प्रथा शुरू की कि जिस दिन उनका जो कार्यक्रम था उसी समय उसी टाइम उससे लगा हुआ कार्यक्रम हमने किया। हालाँकि वहाँ के नेताओं ने उस समय उस बात को स्वीकार नहीं किया, उन्होंने उन्होंने कहा कि ये नहीं होना चाहिए और ये नहीं होना, हजम नहीं होता।
नया कुछ भी होता है तो हजम नहीं होता है।
उन्होंने कहा कि चाहे, हमने कहा देखो चुनाव तो हम हारे ही हैं, हम अब अट्ठावन हजार से हारे हैं, उपचुनाव लड़ रहे हैं, ठीक है, जीत गए तो ठीक है, लेकिन कम से कम इतना तो ध्यान रखो कि कांग्रेस जिस भाषा में बात कर रही तुम उस भाषा में बात करो। कांग्रेस अगर दीवार के इस तरफ मंच लगाई तो तुम दीवार के इस तरफ मंच लगाओ। कांग्रेस अगर इस जाति को बैठा रही तो तुम उस जाति को बैठा लो।
रामेश्वर जी जो कह रहे हैं ये ये होती है चुनाव की रणनीति जिस पे बीजेपी ने काम किया और तकरीबन डेढ़ बरस पहले से ज्योतिरादित्य सिंधिया को घेरना शुरू कर दिया था, जिसका लाभ भी मिला। rameshwar sharma साहब से बातचीत का दौर जारी रहेगा। फिलहाल लेते एक छोटा सा ब्रेक, ठीक है। ब्रेक के बाद bebaak baat में आपका स्वागत है।
आप देख रहे हैं दखल NEWS.
हमारा मैसेज आया तो मैसेज में क्या बोले?
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
ब्रेक के बाद बेबाक बात में आपका स्वागत है। बड़ी बेबाकी से बात कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश के उपाध्यक्ष rameshwar sharma जी, और बहुत युवा अवस्था से मेरा उनका परिचय है और बहुत जुझारू किस्म के नेता हैं, और जब जनता की बात आती है तो वो आवेशित भी हो जाते हैं। कई बार आपके ऑडियो आए कि आप लोगों से लड़ लेते हैं और जहाँ भी जनता की बात होती है तो बिल्कुल धरना देने के लिए, लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो क्या खून खौलता है, क्या होता है?
ना, हम है काय के लिए, हम है काय के लिए, हम तो जनता की सड़क बिजली पाने के लिए है ना। हम जनता से जो वादा किया, हमने ये वादा थोड़ी किया कि टीआई की रक्षा करेंगे, हमने ये वादा थोड़ी किया है कि कोई भ्रष्ट अधिकारी है उसकी रक्षा करेंगे। हमने कहा है जनता के स्वाभिमान और उसके कामों की रक्षा करेंगे। ये ये संविधान में हमको द-, दिया है, तो ये काम करना हमारी ड्यूटी है और यही ड्यूटी में रहना चाहिए। जनप्रतिनिधि हमारे पास क्या अधिकार है? हमारे पास कोई चेक साइन होते हैं क्या? हमारे साइन से तो कोई चेक साइन नहीं होते। विधायक के पास क्या अधिकार है? विधायक के पास तो वही अधिकार है, चिट्ठी लिखो काम कराओ, नहीं चिट्ठी से हो तो धरना दे के कराओ, धरना दे के नहीं होता आंदोलन कर कराओ, आंदोलन करके नहीं होता तो नींद हराम करके करो, पर जनता का काम करो। क्योंकि जिसको हमने बोला है, जनता को वोट लेते समय हमने उससे कहा था कि तुम हमको वोट दे रहे हो, हम तुम्हारे काम के लिए जरूरत पड़ी तो मरने के लिए तैयार रहेंगे। तो मर कहाँ रहे हैं? अभी तो हम धरने ही तो दे रहे हैं, नींद ही तो खराब कर रहे हैं। एक रात की नींद, दो रात की नींद, दस पंद्रह दिन जेल में नींद गुजार कर जनता का भला होता है तो क्या बुरा है भाई? भगत सिंह नहीं सोचते तो आजाद कैसे होता देश?
kamalnath जी की नींद हराम नहीं हुई लेकिन अभी।
नहीं, kamalnath जी की नींद हराम उनने अपने आप कर ली है। हर चौराहे पर जाकर खड़े हो और kamalnath जी का नाम बोल दो, दो सौ स्थितिगान जब उधर से आता है तो समझ लीजिए कि नेता की नींद हराम हो गई। ठीक है कि नहीं? लोकप्रियता जिसकी खत्म हो जाए उसकी नींद हराम हो गई।
kamalnath जी की चर्चा तबादलों के लिए भी बहुत होती है और आरोप वही है कि साहब बीजेपी भी तबादले करती है।
नहीं, हमने तबादले किए और हमारे तबादले गिन लो और उनके तबादले गिन लो, उनके तबादलों के नोट शीट पढ़ लो और हमारे तबादलों की नोट शीट पढ़ लो।
इतने तबादलों की आवश्यकता होती है क्या प्रशासन चलाने में?
नहीं, अब ये हमने तो, हमने तो कभी महसूस नहीं किया, अनुभव नहीं किया। हमने तो कहा कि रामलाल श्यामलाल दोनों एक हैं, रामलाल को यहाँ से वहां बैठा दो, श्यामलाल को वहां से वहां बैठा दो, दोनों ऐसे ही हैं। इसलिए तबादला किसी व्यक्ति का समस्या का समाधान नहीं है, वो जहां बैठा है उससे वहां काम कराना समाधान है। ठीक है, ये बात
लेकिन rameshwar sharma जी जो बात कह रहे हैं इसको सौ फीसदी मैं मानता हूँ। मध्य प्रदेश में मैं दो नेताओं का नाम लूंगा, अर्जुन सिंह जी अब नहीं है हमारे बीच में, माननीय सुंदरलाल पटवा जी हमारे बीच में नहीं है। अर्जुन सिंह साहब और सुंदरलाल पटवा जी, मैंने देखा है कि वल्लभ भवन का इकबाल ऐसा है कि ऊपर से इशारा हो जाए तो मध्य प्रदेश की सीमाओं तक मैसेज कन्वे हो जाता है।
नहीं, यही हो, भाई हमारा हम हमारा काम ही है।
मुख्यमंत्री हो आप।
हमारा काम किसी व्यक्ति को व्यक्तिगत नुकसान करने का कतई नहीं है, पर व्यवस्था लागू करने के लिए किसी की कुर्बानी लेनी पड़ी तो उसमें भी कोई संकोच नहीं है, क्योंकि यही हमारी राज प्रथा है और यही हमारा राज अंश है। क्योंकि हमारी राज प्रथा ये है कि जनता के हित में कोई भी आड़े आएगा हम उसे बर्दाश्त नहीं करेंगे, दो सेकंड में बाहर कर देंगे। और जनता के हितों की रक्षा करना हमारी ड्यूटी है। तो ड्यूटी अगर हम जो जो कलेक्टर भोपाल में सफल नहीं हो सकता, वो कलेक्टर झाबुआ में सफल कैसे हो सकता है सर? क्योंकि भोपाल में तो चार आंखें उसको गंभीरता से देख रही हैं। जो टीआई भोपाल के राजधानी के थानों में सफल नहीं हो सके, वो यहाँ से 200 कोस दूर दराज जहाँ नेटवर्क भी नहीं है मोबाइलों का, वहाँ क्या सफल होंगे? वहाँ तो उनकी अपनी चलेगी। तो हमारा काम है प्रशासन को सही तरीके से चलाओ, और प्रशासन किसी के इशारे के लिए नहीं, प्रशासन जनता के कष्टों को दूर करने के लिए होना चाहिए। हमारे कहने पर भी प्रशासन ने किसी को जबरन बंद करना ना, ये मानसिकता नहीं है। और ये मानसिकता अगर लीडरशिप में आती है तो वो समय समय पर धीरे धीरे कुछ समय कुछ
नहीं, अभी अभी मैं जिस तरह के बयान पढ़ रहा हूँ, आप भी देख रहे होंगे अखबार में, सत्र आएगा, आप लोग भी इस मसले को उठाएँगे कहीं ना कहीं। ये बात हमेशा कही जा रही है कि साहब ये बीजेपी के लोग हैं इसलिए इनको हटाया जा रहा है, ये बीजेपी की मानसिकता के इसलिए इनको हटाया जा रहा है,
नहीं, अभी क्या अठारह हजार कर्मचारी बीजेपी के हैं? आपने जो ट्रांसफर किए हैं, और आज से आज से जो मुहूर्त हुआ है, आज से जो पर्यावरण का जो है वृक्षारोपण की जगह भ्रष्टाचार का रोपण, आज से जो धरती में पाँच जुलाई तक जो सक्सेसफुल चलेगा, इसमें तो बेचारा हमारा चौपरासी से लेकर मास्टर तक घेरे में आ गया।
जो ओपन ओपन हुआ है।
अभी हम सोच रहे थे कि सब शिक्षकगण बचे हैं, गुरुजियों पर सरकार की टेढ़ी निगाह नहीं, अब तो गुरुजियों से माल वसूला जाएगा।
एक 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 आरोप लगता है कि तबादले के पीछे बड़ा भारी लेन देन होता है, सच्चाई है क्या ये?
नहीं, ये तो बताओ ना, अगर नहीं होता तो इतना अपराध कैसे बढ़ता? टीआई को ये भरोसा ही नहीं है कि वो कितने दिन रहे। अगर टीआई की कीमत पैंतीस पैंतीस लाख रुपए है तो जनता की सेवा क्या करेगा सर? एक अधिकारी को बल्लभ भवन से इसलिए हटाया गया, उससे कहा कि आप अगर इस पे इस पद पर रहेंगे तो इतनी चाहिए, तो उन्होंने कहा कि मेरा वेतन तो सर फिक्स है,
हम्म।
मुझे तो आप सतपुड़ा के जंगल में भी ले जाकर फेंक दोगे और जब तक मैं रिटायर नहीं होऊंगा तब तक तब तक मुझे एक लाख बत्तीस हजार रुपये तनख्वाह मिलेगी और एक गाड़ी आपको देना है और दो चपरासी मेरे भाग्य में, तो आप तो वहां भेज दो, मेरे को नहीं दे चाहिए।
तनख्वाह तो इतनी मिलेगी।
तो दूसरे को लाया गया।
कहीं आगामी जो सत्र आएगा तो ये मसला उठेगा बीजेपी की तरफ से।
नहीं, हम तो रोज ही उठाने के लिए तैयार हैं, हम रोज उठा ही रहे हैं। देखो, सत्र में चर्चाएं सब मुद्दों की होती ही हैं और कभी-कभी सत्ताधारी दल नहीं भी चाहता कि नहीं हो तो इसलिए गदर करता रहता है, अध्यक्ष जी का जैसा इशारा मिल जाए। लेकिन सत्रों के बाहर भी अगर कोई चर्चा है देखो, सत्र में बदनामी जितनी हो रही है वो उतनी महत्वपूर्ण नहीं है। लोगों की ज़ुबान पर बदनामी जब चढ़ जाए वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
लोगों की जुबान पे बदनामी चढ़ जाए वो ज़्यादा। बीच में कुछ छापों की कार्रवाइयाँ हुई मध्य प्रदेश में और एक बड़ी विचित्र सी चीज़ आई, कहीं पैसे बरामद हुए और ये कहा गया उसमें इनकम टैक्स से जो छन छन की चीज़ें आ रही हैं कि दो सौ इक्यासी करोड़ रुपए का तब तक मध्य प्रदेश में कुछ कारोबार हुआ था, लेन देन हुआ था।
देखो, इनकम टैक्स का जो छापा होता है उसे साधारणतः पॉलिटिकल उसका इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, उनके अपने सोर्सेज होते हैं। हम लोगों को तो आज दिनांक तक उसके अपने सोर्सेज पते नहीं चले। जो समाचार पत्रों में आप छाप देते हैं हम उसको ही पढ़कर बयान दे सकते हैं, ठीक है कि नहीं। लेकिन उनके अपने सोर्सेज हैं और उनके अपने सोर्सेज से जो माल बरामद हुआ है और जो छपा है और जो कुछ अभी घटनाक्रम चल रहा है उसमें तो हकीकत सामने है। उसमें kamalnath जी की सरकार पूरे शंका में नहीं है बल्कि पूरे ही घेरे में है। पूरी सरकार पर ही आंच आई हुई है इस समय।
लेकिन इसको लेके बीजेपी को जिस तरह से आक्रमण करना चाहिए था उतना आक्रमण नहीं किया गया,
नहीं, हमने कर दिया ना, उनतीस में से एक ही तो बाल बाल बचा है भैया। हमको kamalnath जी, हम राजनीति में किसी के हत्यारे नहीं है ना। राजनीति में व्यवस्था से बाहर करना ड्यूटी है। जो मुद्दा उठा जनता ने उसको कैच किया और कैच किया तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस सरकार को ऐसे धो डाला। 2018 में लोग हम, हमको, हम गए थे तो कई लोग खुश हो रहे थे कि अच्छा रहा चली गई, और दस दिन बाद कहते थे कि आ जाओ भैया, तो हमने कहा अब हमारे हाथ में ही नहीं है। और अब, अब लोग शिवराज जी को लोग चाह रहे हैं कि नहीं चाह रहे? अब शिवराज जी की लोकप्रियता बढ़ रही कि नहीं बढ़ रही? नरेंद्र मोदी जी आए, अगर kamalnath जी अगर क्या एक आध दौरा और हो जाता तो वो भी चली जाती।
तो प्रयास क्यों नहीं किया?
नहीं, अब प्रयास देखो, देखो क्या होता है कि पीएम का अपना एक दौरा होता है, इतनी तीन तीन चार चार पांच पांच लोकसभा में मिलकर एक वो मिलता है, तब जाकर सब कुछ होता है।
एक, एक रिकॉर्ड बन जाता है इस बहाने उनतीस सीटों का।
लेकिन किस बॉर्डर पर आके खड़े हैं मुझे बताइए ना, बॉर्डर पर आके खड़े हो गए, क्या जीत का मार्जिन था और क्या जीत का मार्जिन रह गया। तो इस
अच्छा, दो चीजें हैं, ये सरकार अपने आप गिर जाएगी या आप गिराओगे?
नहीं, हम ऐसा पाप नहीं करेंगे। कोई आदमी बीमार हो तो उसकी दीर्घायु की कामना करना चाहिए, ना कि उसके मौत के लिए। और ये सरकार अल्पायु है, जिस दिन से गठन हुआ है उस दिन से विद्वान, ज्योतिष शास्त्र सब कह रहे हैं कि ये सरकार अल्पायु है। तो कभी-कभी अल्पायु का आदमी समझता है कि मुझे, मैं तो मरना है, तो वो बहुत मस्ती में आ जाता है। तो ये अपने ही पापों के कारण जाएगी, क्योंकि इस सरकार के पापों का प्रायश्चित के टाइम भी खत्म हो गया। ये पापों का प्रायश्चित भी नहीं कर पाएगी, क्योंकि इसके किसी को दुआएं देने वाले लोग हैं, पर इस सरकार को हर आदमी बद्दुआ देने के लिए बैठा है। और बद्दुआ में आप किसी को भी उठा लीजिए, आप गांव में चले जाइए तो अरे वो कहता है कि अरे सरकार ने क्या झूठ बोला, हमने शिवराज को बदल दिया।
पर इस बेईमान ने हमारा दो लाख माफ़ नहीं किया। इनने तो कहा था हर किसान का दो लाख माफ़।
नहीं, वो तो शिवराज जी के यहाँ भी कागज़ पत्र लेके पहुँच गए थे, नरोत्तम मिश्रा जी के यहाँ भी लेके पहुँच गए थे।
कौन से कागज़ मैं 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 टोटल लेके गया था उनको। वो उसमें बाबा रामदेव का चमनप्राश और बादाम और वो आँखों में डालने वाला क्या बोलते हैं जिससे ज्योति बढ़ती है, वो जो भेजा था शिवराज जी के यहाँ, वो सब आइटम लेके मैं kamalnath जी के यहाँ गया था, वो मिले ही नहीं मुझे। और मैं लेके गया था, सूची आप ही पढ़ो, आपने जो नाम दिए उस आदमी ने आवेदन ही नहीं दिया। एक तरफ कह रहे हो कि इनकम टैक्स वाले का कर्ज माफ नहीं, दूसरे आप इनकम टैक्स वाले केवल रोहित चौहान ही दिखा तुमको कि उसके कर्ज माफ कर दिए, जबकि रोहित चौहान कह रहा भैया मैंने तो आवेदन ही नहीं दिया और मेरा इस, इस सोसाइटी से कोई कर्जा भी नहीं है, तो किसका माफ कर दिया? तो सरकार कर्जे माफ में भी झूठ, और सरकार खुद तो झूठ बोल रही है। वो बेचारा एक आदमी दिल्ली से लाते हैं, उससे झूठ और बुलवा देते हैं, तो वो और दुनिया में बदनाम हो गया। वो कभी आस्तीन चढ़ा के दस दिन में सरकार बदल जाता है, इस बार सरकार नहीं उससे झूठ बोलवा दिया, ये नाम बोल दो शिवराज के भाई का कर्जा माफ, शिवराज के भाई, पता चला कि उल्टा हो गया। सरकार के हर दावे फुस से निकल रहे सर। और सबसे बड़ी बात है कि मैं आपके टेलीविजन पर झूठ बोल दूँ, पर जिस पर गुजर रही है वो क्या बोल रहा है आप उसको ध्यान रखिए। आप ये, आप ये ध्यान रखिए,
तो मैंने मैंने ये ये मान सकते हैं कि दो लाख वाला जो मामला था पूरा का पूरा शिगुफा एक।
दो हंड्रेड परसेंट आज दिनांक तक किसी भी किसान का दो लाख कर्जा माफ नहीं हुआ। अधिकतम उन्नीस हजार रुपए तक का कर्जा माफ हुआ है, वो भी हंड्रेड परसेंट नहीं हुआ, वो भी सोसाइटियों से गुंडागिर्दी करके, गुंडागिर्दी।
लेकिन आपने भी चर्चा की जिनकी, राहुल गांधी साहब की, राहुल गांधी साहब तो किसानों का कर्जा माफ़ यानी संपूर्ण कर्जा माफ़ की बात करते थे।
हाँ, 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 संपूर्ण का, हाँ वही, उनने दो लाख तक का किसी भी किसान का नहीं हुआ, केवल अधिकतम बाईस हजार रुपए तक का हुआ है, वो भी कर्जा माफ नहीं हुआ। सोसाइटी से लिखवा के नोटिस जारी किया है कि आपका कर्जा माफ। पंजाब नेशनल बैंक में चले जाइए, कोऑपरेटिव बैंक से, सब बैंक के रूल नियम ये कहते हैं कि नहीं हमने कोई कर्जा माफ नहीं किया क्योंकि सरकार ने हमें पैसे ही नहीं दिया। बैंक के साहब किसी के कहने से कर्जा माफ नहीं करती, बैंक के नोटिस तब देंगी जब उनके खाते में पैसा दोगे, पैसे ही नहीं दिए सरकार ने, केवल सोसाइटियों से नोटिस बना के कर दे दिए। किसका कर्जा माफ किया? किस, किस नौजवान को चार हजार रुपये महीने मिला? कुछ नहीं मिला।
मध्य प्रदेश की जो स्थितियाँ बन रही हैं, कहीं हम क्या मध्यावधि चुनाव की तरफ़ जा रहे हैं?
अब जो भी हो, क्योंकि kamalnath जी के कारण कुछ भी हो सकता है या कांग्रेस के कारण, अकेले kamalnath जी को भी क्यों दोषी दें, वो तो पूरा के पूरा घान का घान खराब है। अब तो सब फ्री हैं, अब तो kamalnath जी को सोने भी नहीं दे रहे। लोग कह रहे हैं कोई रात को एक बजे धमकाता है, कोई रात को दो बजे धमकाता है, कोई तीन बजे धमकाता है। सो अब तो उनकी kamalnath जी के खिलाफ भी पाँच छः जो फ्री हो गए नेता। पहले kamalnath जी ने सोचा था ये एडजस्ट हो जाएँगे, तो वो भी नहीं हुए। बाबा बने तो उड़न खटोला मांग रहे हैं।
तो अभी तो देखिए kamalnath जी,
नहीं बा, बाबा को तो आप लोगों ने खूब एंटरटेन किया।
नहीं हम तो संतों का सम्मान करते हैं ना।
आपने भी कंप्यूटर बाबा को खूब सिर पे बैठा ला।
हाँ नहीं हम तो संतों का सम्मान करते हैं, उनके वाणी का हर शब्द सुनते हैं। वो परमात्मा, क्योंकि
संतों की ऐसी वाणी की हेलीकॉप्टर चाहिए और बंगले चाहिए हवाई जहाज़ चाहिए संत सब कुछ त्याग के।
अब वो, वो ये देखिए, संत समागम हरि कथा नरक निवारण हार, और संतों को जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। हम तो बागंबर का आदर करते हैं। अब ये उनके अंदर है कि उस भेष में वो किन को क्या रहना है। हम तो आज भी बाबा जी मिल जाएँगे तो उनके जटा जूट और तिलक को देखकर देखकर हमें झुकना हमारी आदत में है, क्योंकि हम, हम सनातन प्रवृत्ति ये कहती है कि संत के अंदर जो ज्ञान है वो ग्रहण करो।
बहुत सारे संत आए थे भोपाल में पिछले दिनों, कोई ने मिर्ची मिर्ची चले मिर्ची जला दी, किसी ने हठयोग किया,
अब वो मिर्ची जला के चले गए। अब लोग, लोग मिर्ची, अब लोग मिर्ची लेके उनके पीछे पड़े, नमक मिर्ची लेके पीछे पड़ने वाली कहानी होती ना कि क्या साहब तुम तो नमक मिर्ची लेके पीछे पड़ गए, तब उन बाबाओं को ढूंढ रहे, कहाँ है बाबा जी, कहाँ लगाओगे, सब लगे अपने।
हठयोग भी उल्टा पड़ गया।
हर योग ही उल्टा पड़ेगा। जब योगी राज कृष्ण जा पर रही, जा पर कृपा राम की होई, तापर कृपा करे सब कोई। जिस पर राम की कृपा टेढ़ी है, जिसकी राम पर कृपा नहीं है जिस पर, वो आदमी कोसी से बच नहीं सकता। ध्यान रखिए, उसको कोई नहीं बचा सकता। इस समय पूरे देश में कांग्रेस के खिलाफ और जो दूसरे दल थे उनके खिलाफ राष्ट्रवादियों की निगाहें टेढ़ी थीं। क्यों? क्योंकि हर सरकार ने राष्ट्र को, राम को बराबर धोखा दिया है।
राष्ट्रराम की बात करें, लेकिन अब ये भी चर्चा चल पड़ी है कि आपका राष्ट्रवाद अलग है, कांग्रेस का राष्ट्रवाद अलग है।
मुझे नहीं समझ में आता कि उनका कौन सा, कश्मीर में अगर आतंकवादी हमारे सैनिक को गोली मार जाए तो कांग्रेस का राष्ट्रवाद ताली बजाए, ये कौन सा राष्ट्रवाद है? सैनिक को गोली लगे इससे पहले, इससे पहले आतंकवादी को भूंज दो, इससे पहले आतंकवादी को भूंज दो, ये राष्ट्रवाद है।
वो कहते हैं मोदी जी, आप देखिए तमाम
मैंने अपने सैनिक को वर्दी इसलिए नहीं पहनाई कि साहब उसने भी किसी मां, माँ की कूख से जन्म लिया होगा, उसके भी नन्हे मुन्ने बेटा बेटी होंगे, उसकी भी पत्नी होगी, उसके भी अपने सपने होंगे। वो सीमा पर केवल पैसे के कारण नहीं गया साहब, पैसे के कारण जाता तो राहुल गांधी भी वर्दी पहन के पहुँच जाता, पैसे के कारण नहीं, वो सीमा पर गया देशभक्ति के कारण। और अगर देशभक्ति के कारण उसने वहाँ गोली खाई है तो शहादत को नमन भी करेंगे और उसका बदला भी लेंगे। रोज रोज शहीद होते रहें और हम अपनी शहीदों की लाशें गिनते रहें, ये हमारे, ये, ये हमारे मकसद में नहीं है।
एक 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 एक
माफ करना, माफ करना, रोज रोज लाशें गिनने वाली प्रथा बंद होगी। लाशें गिने पाकिस्तान, लाशें, लाशें गिने पाकिस्तान, लाशें गिने दुश्मन।
नहीं, वो प्रथा तो वो प्रथा तो बंद हो गई।
हम तो हमारे सैनिक का, जाबाज सैनिक के हौसले को जमीन से आसमान उड़ाने की पंख देंगे।
साध्वी प्रज्ञा भारती जब हेमंत करकरे के बारे में कहती हैं कि वो
नहीं, उनने उस बयान पे कुछ नहीं बोला और उनने अपने खेद व्यक्त किया, वो बयान को तोड़ मरोड़ के पेश किए। हेमंत करकरे के पीछे 26/11 की घटना में हेमंत करकरे को हमने शहादत के रूप में से, हमारा हीरो है, हमने स्वीकार किया है, नो डाउट, हमने कहा है और हमने सरकार को कहा था कि आप बदला लो।
हमारे हीरो हैं वो।
क्योंकि उस समय वो एक ही आदमी था।
नहीं, जिसने आतंकवाद से मुठभेड़ की है ना, हम उसके साथ हैं, उसको सलूट करते।
आप साध्वी जी के साथ रहे भी पूरे चुनाव में, उनको ऐसा क्या हो जाता है कि बीच में कुछ कुछ बोलती हैं वो?
नहीं नहीं नहीं, वो वो ऐसा नहीं, वो मिस इंटरप्रिटेशन उसमें हुआ है और लोगों ने उसके शब्दों को तोड़ मरोड़ के और उनने उस पर खेद भी व्यक्त किया, ऐसा।
गोडसे वाला बयान भी आया, उसके बाद मोदी साहब तक नाराज़ हुए।
वो कुछ नहीं, वो उस पर भी उनने कह दिया है, ऐसे सब। ये मनगढ़ंत,
कल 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 उन्होंने कहा है कि मैं सोच समझ के बोलूँगी, बिल्कुल।
मन मनगढ़ंत कहानियाँ हैं, लोग अपने मर्ज़ी से लगा लेते हैं। बापू के प्रति हमारी श्रद्धा थी, श्रद्धा है और श्रद्धा रहेगी।
मध्य प्रदेश में नया बापू कौन लगेगा? कौन लगता है आपको भविष्य में मुख्यमंत्री? आप कह रहे हैं ये सरकार अपने कर्मों से चली जाएगी तो।
देखिए, सरकार को जाने दीजिए। अभी से सारे जो है, हम उसमें के नेता नहीं हैं कि शादी के पहले जो है नाती का नामकरण कर दें। नहीं, हम पूरी पूरी हमारी पार्टी व्यवस्थित योजनाओं से नियम अनुसार और क्रिया प्रतिक्रियाओं से नहीं चलती, बल्कि संगठनात्मक जो एक बेस है, आधार है, उसको लेकर चलती है।
ये शिवराज जी अच्छा है।
शिवराज जी हमारे नेता हैं ना, नो डाउट। आज शिवराज जी हमारे हीरो हैं और कंपटीशन करा लो मध्य प्रदेश में kamalnath जी और शिवराज जी में सबसे ज़्यादा कौन जय जयकार किसकी होती?
नहीं, शिवराज जी शिवराज शिवराज जी लोकप्रिय
नरेंद्र मोदी जी हमारे हीरो हैं, नरेंद्र मोदी जी हमारे हीरो हैं, अमित शाह जी हमारे हीरो हैं। आप देखिए ना, नेता का कर्तव्य, नेता का काम अपने आप उसको वो ऊंचाई देता है कि सब उसके सामने आकर नतमस्तक हो जाते।
आप सुन रहे थे rameshwar sharma जी को, जो राजनीति में अध्यात्म और धर्म की बात भी कर रहे थे। और रामेश्वर जी का कहना है कि हम जनता के लिए हैं और जनता की लड़ाई लड़ने के लिए अगर कहीं आड़ा टेढ़ा बोलना पड़ जाए तो वो भी जायज़ है। रामेश्वर जी, आप स्टूडियो में आए, आपने वक्त दिया, आपका बहुत बहुत आभार
मैं भी दखल का न्यूज का बहुत बहुत हृदय से अनुराग जी आपका और पूरे परिवार का धन्यवाद देता हूँ।
और आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार। ठीक है, ब्रेक के बाद bebaak baat में आपका स्वागत है।
आप देख रहे हैं दखल NEWS.
हमारा नीचे जाना तो
आप देख रहे हैं दखल NEWS.